Hello and welcome everybody. दोस्तों आज है 30 जून 2021 और हम लोग करने वाले हैं the Indian Express के न्यूज़पेपर की एनालिसिस। हमेशा की तरह फिर से मैं लेके आया हूं आपके लिए कुछ नए कॉन्सेप्ट, कुछ नए टॉपिक्स, कुछ नए editorials और एक बढ़िया सी एनालिसिस जो आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। आज के इस न्यूज़पेपर से कुछ स्पेशल articles हम लोगों ने यहाँ पे सिलेक्ट किए हैं अकॉर्डिंग टू your papers, जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। टोटल छह टॉपिक मैंने यहाँ से निकाले हैं। पहले तो बात में हम बात करने वाले हैं One Nation One Ration Card के बारे में। बहुत ही जबरदस्त स्कीम जो है सरकार ने चलाई हुई है यहाँ पे माइग्रेंट वर्कर्स के लिए और माइग्रेंट्स के लिए कि उनको कैसे थ्रू आउट the country हम लोग राशन प्रोवाइड करा सकते हैं, तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। दूसरा हम लोग बात करेंगे Independent directors के बारे में। देखिए न्यूज़ कल भी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि बहुत सारी जो पीएसयूज होती हैं उनके अंदर क्या गड़बड़ घोटाला चल रहा है, आज उस गड़बड़ घोटाले के बारे में ही हम थोड़ा सा बात करेंगे। तीसरा जो हमारा आएगा वो आएगा हमारा जी G20 Meeting हुई है, G20 countries है, डेवलप्ड एंड डेवलपिंग कंट्रीज का ग्रुप होता है, इसके अंदर ट्वेंटी इंस्टीट्यूशंस और इकोनॉमीज होती हैं जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। जीएस पेपर टू, ये वाले आपके जीएस पेपर थ्री से आते हैं, इकोनॉमी सेक्शन से आते हैं। फिर हम डिस्कस करेंगे Monsoon Session, अभी जो बुलाया जाने वाला है, जीएस पेपर टू का पार्ट है आपकी पॉलिटी में, वो आप जो है लक्ष्मीकांत से भी इसको कवर कर सकते हो, ठीक है। Gravitational wave GS three science and tech वाले पोर्शन से हम लोग इसको कवर करेंगे। Gravitational Waves क्या होती हैं थोड़ा सा इसके बारे में जानेंगे। कुछ नई डिस्कवरी यहाँ पे हुई है, शानदार डिस्कवरी, तो थोड़ा डिस्कस करेंगे। UPSC में ऑलरेडी यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है प्रीवियस ईयर्स में। और लास्ट में हम लोग करेंगे आज का Editorial जो है Education और Pandemic को लेके। ये आपका जीएस पेपर वन टू थ्री कहीं कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सोसाइटी से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सोशल जस्टिस से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इकोनॉमिक सेक्शन से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो यहाँ से रिलेट करके किसी भी टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कोई हार्ड एंड फास्ट इस तरह से UPSC नहीं देखता है, जहां उसको लगता है कि फिट होता है उसको वहीं फिट कर देता है, ठीक है। चलिए, तो पहले जो One Nation One Ration Card के लिए है, ये फ्रंट पेज पे जो है आपका एक Editorial आया है फ्रंट पेज पे, ठीक है, जिसको हम लोग कवर करेंगे। और साथ के साथ एक एक्सप्लेन सेक्शन आया है, तो दोनों को मर्ज करने के बाद हम लोग इस टॉपिक को कवर करेंगे। One Nation One Ration Card. Ration card क्या होता है? हम सभी के घर में होता है राशन कार्ड, है ना। किसी के पास येलो होता है, किसी के पास पिंक होता है, किसी के पास अलग अलग कलर का राशन कार्ड होता है, depending upon your economic standing, right, उसके ऊपर होता है ये। तो जो माइग्रेंट वर्कर्स होते हैं, मान लो कोई झारखंड में कोई माइग्रेंट वर्कर है, वो मुंबई में काम करता है और क्योंकि उसका राशन कार्ड वो झारखंड का ही बना हुआ है, तो वो जो पीडीएस के थ्रू यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन के सिस्टम के थ्रू वो जो राशन कार्ड वो राशन ले सकता है, गेहूं चावल जो भी लेना है वो सिर्फ झारखंड में ही ले सकता है, मुंबई में नहीं ले सकता है, क्योंकि उसका राशन कार्ड वहां पर रजिस्टर्ड है। तो ये सारी प्रॉब्लम माइग्रेंट वर्कर्स फेस करते थे, क्योंकि हमारी कंट्री में ना इंट्रा स्टेट बहुत ज्यादा माइग्रेशन होता है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, है ना, इंटर स्टेट भी बहुत ज्यादा होता है। आ, मतलब इंटर स्टेट मतलब एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट और इंटर स्टेट मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में। तो इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए सरकार ने एक स्कीम चलाई जिसका नाम है One Nation One Ration card. तो माइग्रेंट वर्कर्स को उससे बेनिफिट मिलेगा बहुत सारे, ठीक है। उसके लिए स्कीम चलाई गई थी। इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट दोनों के लिए चलाई गई है, मतलब झारखंड से मुंबई जाते हो तब भी, और झारखंड में ही जब आप एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट बीच में जाते हो तब भी नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 इसके अंडर में जिनको बेनिफिट मिलना चाहिए उनको बेनिफिट मिलता है। लगभग 80 से 85 करोड़ जो है लोगों के यहाँ से बेनिफिट मिलता है। इंसेंटिव्स दिया गया है स्टेट्स को। स्टेट्स को बोला गया है कि आप ये स्कीम जल्दी से जल्दी चलाएं, जल्दी से जल्दी लोगों को इस पूरे सिस्टम के साथ कनेक्ट करें। अगर जिस जितना जल्दी आप इस काम करो, करोगे हम आपको इंसेंटिव देंगे। देखिए, कोई भी आदमी जो है काम तब तक नहीं करेगा जब तक उस, आप उसको इंसेंटिव नहीं दोगे। फ्री में कोई भी काम नहीं करता है। हमारी कंट्री में एक फेडरल सिस्टम है जहां पे स्टेट्स सेंटर के ऊपर डिपेंड करते हैं ज्यादातर अपनी इकोनॉमिक नीड्स को पूरा करने के लिए। तो सेंटर ने, मोदी सरकार ने स्टेट्स को ये बोला, अगर जल्दी से जल्दी आप one nation one ration card को अप्लाई करोगे ना तो हम आपको इंसेंटिव देंगे, मतलब आपको पैसा देंगे, ठीक है, आपको मॉनेटरी हेल्प देंगे। आप देखिए, स्टेट जो है वो सेंटर से पैसा बोरो करते हैं। जो जिन स्टेट्स ने इसको अप्लाई किया है वो सेंटर से पैसा बोरो कर सकते हैं ज्यादा मात्रा में। अब तक सरकार ने 3700 करोड़ रुपीस उन स्टेट्स को दे दे चुकी है जिन्होंने यह स्कीम अप्लाई की है। तो ज्यादा से ज्यादा स्टेट इसको करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि ज्यादा से ज्यादा उनको पैसा मिलेगा। तो ये इंसेंटिव इस तरह से स्टेट देता है, सेंटर देता है स्टेट्स को। ये कैसे काम करता है? देखिए, जो भी माइग्रेंट वर्कर्स होते हैं जिसको इसका बेनिफिट उठाना है उनको अपना राशन कार्ड, अपना आधार कार्ड जो है वो लिंक करना पड़ेगा। और जो ई पोज होते हैं, ई पोज मतलब इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल, मतलब जहां से उनको राशन मिलता है उसको बोला जाता है ई पोज। ये पूरा इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिकली इसकी ये वर्किंग करता है प्रॉपर तरीके से। तो जब भी आप माइग्रेंट है कोई भी वहां पे जाएंगे तो पहले उनको क्या करना पड़ेगा, अपनी आइडेंटिटी बतानी पड़ेगी, अपना राशन कार्ड का नंबर बताना पड़ेगा, आधार कार्ड का नंबर बताना पड़ेगा। उसको बताने के बाद उसकी वहां पे अटेंडेंस लगती है बायोमेट्रिक। एक बार जो वो बायोमेट्रिक अटेंडेंस लग जाती है तो उनका रिकॉर्ड सिस्टम के अंदर चला जाता है और ये बताता है कि इस पर्सन ने कौन से पॉइंट ऑफ सेल के ऊपर रजिस्टर्ड किया है, मतलब अभी वो खड़ा हुआ है जहां से वो राशन ले रहा है। वो मुंबई में भी हो सकता है, वो झारखंड में हो सकता है, दिल्ली में हो सकता है, करनाल में हो सकता है, कहीं पे भी हो सकता है। उसकी अटेंडेंस सिस्टम के अंदर चली जाती है। और यहाँ पे दो सिस्टम काम करते हैं, जो मतलब ये वेबसाइट टाइप का होता है, पोर्टल होता है। एक को बोला जाता है I M P D S और एक होता है अन्न वितरण। जो I M P D S होता है, जो ये इंटरस्टेट होता है, मतलब इंटरस्टेट एक स्टेट से दूसरे स्टेट के बीच में तो रिकॉर्ड चला जाता है। जैसे मान लो कोई माइग्रेंट वर्कर है, वो झारखंड का है, उसका राशन कार्ड भी झारखंड में बना हुआ है, लेकिन वो मुंबई में आके पॉइंट ऑफ सेल के ऊपर जाके कुछ राशन खरीदता है, तो वो रिकॉर्ड जाएगा I M P D S के अंदर में।
लेकिन अगर कोई एक स्टेट के अंदर ही खरीदता है एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में, तो वो जाता है अन्न वितरण पोर्टल के ऊपर। तो इसका सारे का सारा रिकॉर्ड जो है सरकार के पास चला जाता है कि ये कौन आदमी है, क्या इसका आधार नंबर है, कितना राशन इसने इस महीने खरीदा हुआ है और कौन सी जगह से खरीदा हुआ है, वो सारा रिकॉर्ड सरकार के पास चला जाता है। इससे बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। 81 करोड़ लोगों को और इससे भी ज्यादा लोगों को इससे कम से कम बेनिफिट मिलता है, जिसके तहत उनको तीन रुपए पर केजी राइस दिया जाता है, दो रुपए पर केजी वीट दिया जाता है और एक रुपए पर केजी जो है मोटा अनाज दिया जाता है। ठीक है, वो इसका बेनिफिट होता है। इसको लॉन्च क्यों किया गया था, देखिए वो ऑलरेडी मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता चुका हूं कि इंडिया में बहुत सारे जो है लाखों करोड़ों माइग्रेंट्स एक स्टेट से दूसरे स्टेट के अंदर ट्रेवल करते हैं, है ना, और इंटर स्टेट भी, मतलब इंट्रा स्टेट भी ट्रेवल करते हैं from one district to another district. और स्पेशली कोविड के टाइम पे बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम इनको फेस करनी पड़ी है, है ना। तो जैसे मान लो मुंबई से बेचारा कोई झारखंड में जा रहा है, उसको जाने में जो है महीना लग रहा है। अब देखो हमारे कंट्री में तो बेचारे पैदल ही जा रहे थे, सरकार की तरफ से कोई ज्यादा बेनिफिट नहीं मिल रहा था उनको, है ना, सुविधाएं वगैरह। तो वो जहां जहां पे भी जाएगा वहां वहां पे अब इस स्कीम के थ्रू राशन खरीद सकता है, अपना पेट भर सकता है, है ना। इसलिए स्कीम चलाई गई थी। 2019 में ये स्कीम चलाई गई थी और बहुत ही शानदार ये स्कीम चलाई गई थी। कहां कहां पे ये स्कीम अप्लाई कर चुकी है अब तक इंडिया में 32 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी इसको अप्लाई कर चुकी हैं, इंप्लीमेंट कर चुकी हैं, सिर्फ चार स्टेट्स को छोड़ के, आसाम, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल और दिल्ली। इन्होंने अपने अपने रीजंस बताए हैं, लेकिन भैया सारे के सारे रीजन के पीछे क्या होता है, पॉलिटिक्स होता है, है ना। मेजर कारण तो यही है। हालांकि इन्होंने अपने अपने कारण बताए हैं। वेस्ट बंगाल ने कहा है कि जिन लोगों को सेंटर राशन प्रोवाइड करा, राशन कार्ड प्रोवाइड कराता है वो तो ठीक है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं वेस्ट बंगाल के अंदर जिन्होंने, जिनको स्टेट गवर्नमेंट ने राशन कार्ड प्रोवाइड कराया हुआ है, तो वो कह रहे हैं कि आप उन लोगों को भी कवर कीजिए तो मैं इस स्कीम को अप्लाई करूंगा, है ना। दिल्ली के अपने कारण है, दिल्ली ने जो है अब तक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम को यहाँ पे इंप्लीमेंट नहीं किया अपने ई पोस्ट सिस्टम के अंदर। अलग अलग कारण इन्होंने स्टेट्स ने बताए हैं, लेकिन सबके कोर में तो भैया पॉलिटिक्स ही है, और इस पॉलिटिक्स के चक्कर में ना बेचारे पुअर माइग्रेंट्स मारे जाते हैं, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो यह केस जो है सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को लिया था, क्योंकि जब लास्ट, लास्ट ईयर जब 2020 मार्च में जब बहुत सारे माइग्रेंट्स इधर उधर जा रहे थे तो सुप्रीम कोर्ट ने उनकी प्रॉब्लम को समझा और सुप्रीम कोर्ट ने अपने आप ही इस केस को लिया, जिसे कहा जाता है सुमोटो। और सुप्रीम कोर्ट इसको लगातार ट्रैक कर रही थी। अभी सुप्रीम कोर्ट ने सारे स्टेट्स को बोल दिया है कि 31 जुलाई तक आप इस सारे के सारे इस स्कीम को इंप्लीमेंट करो, जो भी हो जाए, जैसे कैसे करके स्कीम को अप्लाई करो। तो सुप्रीम कोर्ट इसको पूरा मॉनिटर कर रहा है। Let's see के स्टेट्स के ऊपर क्या फर्क पड़ता है कि नहीं पड़ता है। ठीक है, चलिए अगली जो न्यूज आती है वो आती है SEBI से, Security and Exchange Board of India. देखिए इंडिया में जो बैंकिंग सेक्टर है उसको रेगुलेट करता है आरबीआई, और इंडिया में जो स्टॉक मार्केट यानी कि कैपिटल मार्केट होती है उसको रेगुलेट करता है SEBI. और ये एक देखिए आपके लिए क्वेश्चन में आई है मेरे यहाँ से, ये आप मुझे ये बताओगे कमेंट सेक्शन में, ये स्टैट्यूटरी बॉडी है या कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है? This is question for you, ठीक है, कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताओगे।
और अगर स्टैट्यूटरी बॉडी है तो क्यों है और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है तो क्यों है? That is my question for you. कल हम लोगों ने एक, एक जो है टॉपिक किया था कि इंडिया के अंदर जो पीएसयूज होती हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, जो बड़ी बड़ी सरकारी कंपनियां होती हैं, इनके अंदर जो है कुछ Independent directors होते हैं, है ना। और ये भी बताया गया था कि Indian Express ने एक पीआईएल, मतलब सॉरी, आप ये राइट टू इंफॉर्मेशन आरटीआई वगैरह के अंदर में ये इंफॉर्मेशन निकाली है कि इन पीसी पीएसयूज के अंदर जो भी Independent directors हैं भैया वो किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करते हैं, या तो वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के बड़े कुछ नेता के भाई भतीजे हैं, या फिर वो रिटायर्ड IAS ऑफिसर हैं जो किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी के क्लोज होते हैं। तो आप IAS ऑफिसर को ऐसा मत समझो कि बहुत ईमानदार होते हैं और बहुत एकदम दूध के धुले हुए होते हैं। भैया IAS ऑफिसर के अंदर भी बहुत गड़बड़ होती है। हमारी कंट्री के अंदर पूरा जो इंडिया की आज हालत है ना, हमारी ब्यूरोक्रेसी की वजह से ही है, है ना। तो सब कुछ सही नहीं है सिस्टम के अंदर, IAS ऑफिसर भी सही नहीं है बहुत जगह पे, ठीक है। तो उनको अपॉइंट करती है सरकार क्योंकि वो सरकार के क्लोज होते हैं, भैया बढ़िया सैलरी करते हैं, काम धंधा उनको कुछ होता नहीं वहां पे। तो अभी जब SEBI के पास ये बात पहुंची तो SEBI ने कहा है, कुछ इंस्ट्रक्शंस दी हैं SEBI ने कि हम लोग जो Independent directors होते हैं इसको अभी पॉलिटिकल पार्टीज अपनी मर्जी से अपॉइंट नहीं कर पाएगी, उसके लिए जो शेयर होल्डर होते हैं उस कंपनी के अंदर वो शेयर होल्डर उनको अपॉइंट करेंगे और 75% वोट चाहिए उनको अपॉइंट होने के लिए। तो let's see future में अगर इसको अप्लाई करते हैं प्रॉपरली तो Independent directors को भी हम लोग प्रॉपर तरीके से यहाँ पे यूटिलाइज कर सकते हैं। और SEBI ने एक और चीज़ बोली है, इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के लिए कंट्री में इन्होंने क्या किया है, इन्वेस्टर्स की एक नई लिस्ट जारी की है जिसके अंदर कुछ अमीर लोग हैं। देखिए पहले कुछ अमीर लोगों को जिनके पास पैसा होता था वो हर जगह पे इन्वेस्ट नहीं कर सकते थे, कुछ ही एरिया ऐसे थे जहां पे उनको इन्वेस्ट करना अलाउड था। लेकिन अभी अभी SEBI ने बोल दिया है कि ये जो वेल्दी लोग हैं, अमीर लोग हैं, मतलब अभी इनको बोला गया है, एक स्पेशल कैटेगरी इनको दिया गया है, ठीक है, कि ये लोग जो है अभी उन कंपनीज के अंदर भी इन्वेस्ट कर सकते हैं जो थोड़ी सी रिस्की होती हैं, ठीक है, रिस्की प्रोडक्ट्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। देखिए सारा का सारा खेल है इन्वेस्टमेंट बढ़ाने का, भैया इन्वेस्टमेंट करिए जितनी ज़्यादा हो सके, ठीक है। इनको कहा गया है एक्रीडेड इन्वेस्टर्स, ठीक है, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, लेकिन एक न्यूज़ में था। तो independent directors, companies act, companies act two thousand and thirteen, twenty thirteen, इसके अंडर में ये कंपलसरी है कि हर कंपनी को अपने डायरेक्ट वन थर्ड डायरेक्टर्स जो है वो Independent होने चाहिए, ठीक है। और ये Independent डायरेक्टर जो है कंपनी से रिलेटेड नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये कुछ आपको चीज़ें मैं बता देता हूँ। तो बहुत गड़बड़ घोटाला यहाँ पे हो रहा था, तो SEBI ने इस चीज़ को जो है नोटिस किया है। Let's see future में कुछ इंपॉर्टेंट होता है तो। चलिए जयशंकर प्रसाद जी इंडिया के जो है एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं। अभी ये कहाँ गए थे भैया? G20 की मीटिंग में गए थे। G20 क्या है? G20 जो है ट्वेंटी कंट्रीज और ट्वेंटी इकोनॉमीज का एक ग्रुप है, ठीक है, और जिसके अंदर ये कंट्रीज आती हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो Argentina, Australia, Brazil, Saudi Arabia, Saudi Korea, Turkey, United Kingdom, Japan, India, Indonesia, ये बीस इकोनॉमीज हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हो यूरोपियन यूनियन सेपरेट दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर यूनाइटेड किंगडम अलग दिया हुआ है, because United Kingdom is not a part of European Union. Brexit तो आपको पता होगा, है ना, बाहर निकल गया भैया यूरोपियन यूनियन से, तो आपको वो पता ही है। तो ये ट्वेंटी इकोनॉमीज हैं, इसके अंदर कुछ डेवलप्ड कंट्री हैं, कुछ डेवलपिंग कंट्री हैं। दुनिया का साठ परसेंट से ज़्यादा जीडीपी इन ट्वेंटी कंट्रीज के पास ही है, ठीक है। तो G20 कंट्री की मीटिंग हुई, कहाँ पे हुई? इटली में हुई। पूछ सकते हैं, प्रीलिम्स के लिए क्वेश्चन है। मोटेरा ये सिटी है इटली के अंदर, वहां पे इसकी मीटिंग हुई थी, जिसके अंदर इंडिया के जो है external affair minister Jaishankar Prasad ji गए थे। उन्होंने वहां पे ले जो है वैक्सीन को लेके बड़ी बड़ी बातें की हैं। उन्होंने कहा है, देखिए साउथ अफ्रीका और इंडिया, इन दो कंट्रीज ने अपील किया था डब्ल्यूटीओ के अंदर कि जो बड़ी देखिए वैक्सीन बनाने की जो आज के टाइम पे परमिशन है ना, वो कुछ गिनी चुनी कंपनीज के पास है। तो साउथ अफ्रीकन और इंडोनेशिया ने कहा था कि आप हमें वेवर दीजिए, वैक्सीन वेवर दीजिए। वेवर देने से क्या होगा, इंडिया और साउथ अफ्रीका में बहुत सारी कंपनी जो है वो दवाई बना मतलब वैक्सीन बना पाएंगी, और वैक्सीन अगर बना पाएंगी तो जल्दी से जल्दी हम लोगों को वैक्सीनेट कर सकते हैं, और वैक्सीनेट अगर करेंगे तो जल्दी से जल्दी इस Pandemic को हम लोग दूर कर सकते हैं। लेकिन इन कंपनीज ने उनको अभी तक परमिशन नहीं दिया है। कुछ गिनी चुनी ही पांच सात कंपनी ही दुनिया में ऐसी हैं जो अभी वैक्सीन बना सकती हैं। अगर ये कंपनीज परमिशन दे दें, ये कंट्री परमिशन दे दें, तो वो बहुत सारी कंपनी जो है वो वैक्सीन बना पाएंगी। आप बोलोगे सर हर कंपनी वैक्सीन क्यों नहीं बना पाती है? पहली बात तो वैक्सीन बनाने की टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस होती है, तो हर कंपनी के पास नहीं होती है। दूसरी बात, ये जो कंपनी जैसे मॉडर्ना है, जैसे फाइजर है, इन कंपनीज के पास एक्सक्लूसिव अधिकार होते हैं इन वैक्सीन को बनाने की, क्योंकि इन्होंने इस वैक्सीन को डिस्कवर किया है। और जब भी आप किसी चीज को इनोवेट करते हो, नई चीज को डिस्कवर करते हो, तो आपको जो है एक एग्रीमेंट होता है जिसे कहा जाता है ट्रिप्स। वो आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट होता है, कोई और इसको यूज नहीं कर सकता है। ये इनको कानूनी अधिकार होता है, अगर कोई और इसको यूज करेगा तो उसको पनिशमेंट मिल सकता है। तो ये जो ट्रिप्स होता है ना, ये डब्ल्यूटीओ के अंदर प्रोटेक्टेड होता है। जब ये कंपनीज उसको दूसरों को परमिशन देंगी ना, तभी वो प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो इंडिया और साउथ अफ्रीका परमिशन मांग रहे हैं इन कंट्रीज से और इन कंपनी से कि प्लीज आप हमें भी परमिशन दे दीजिए दवाई बनाने की, ताकि हम लोग ज्यादा से ज्यादा बना सके और अपनी कंट्री में लोगों को वैक्सीनेट कर सकें। लेकिन अभी तक वो परमिशन नहीं मिली है। Let's see क्या होता है फ्यूचर में, वो मिलता है कि नहीं मिलता है, ठीक है। देखिए इस बार क्या हुआ था, कोविड की वजह से इंडिया में हमारे पार्लियामेंट के अंदर तीन सेशन होते हैं, ठीक है। एक होता है बजट सेशन जो जनवरी से स्टार्ट होता है, एंड ऑफ जनवरी से स्टार्ट होकर एंड ऑफ अप्रैल तक जाता है। दूसरा सेशन होता है जिसे बोला जाता है Monsoon session, ये जुलाई में स्टार्ट होकर अगस्त तक चलता है। तीसरा होता है विंटर सेशन, नवंबर और दिसंबर। तीन सेशन होते हैं हमारी पार्लियामेंट के बीच में। ये सेशन जो होते हैं ये सेशन बेसिकली इनकी टाइमिंग क्या होगी, कौन कब तक बैठेंगे नहीं बैठेंगे, ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ भी मेंशन नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ कन्वेंशन के ऊपर मेंशन होता है। इसलिए सरकार ने अभी विंटर सेशन को कैंसिल कर दिया था because of the Covid things. लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक चीज मेंशन है कि दो सेशन के बीच में छह महीने से ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए, मतलब साल में दो बार तो आप सेशन करोगे ही करोगे, ठीक है। एक दो टर्म होती है यहाँ पे, एक होती है एडजर्नमेंट और एक होती है प्रोरोगेशन। एडजर्न का का मतलब ये होता है कि सेशन के बीच में रिसेस आ गया, गैप आ गया है, ठीक है। और प्रोरोगेशन का मतलब है कि पूरा सेशन ही एंड हो गया है, मतलब जैसे विंटर सेशन खत्म हो जाता है प्रोरोगेशन के बाद। और एडजर्नमेंट का मतलब जस्ट सिंपल से ब्रेक होते हैं ना, सेशन के बीच में छोटे छोटे ब्रेक होते रहते हैं, दो दिन के, चार दिन के, महीने के, उसको बोलते हैं एडजर्नमेंट, ठीक है। तो ये तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे आपको बेसिक चीजें बता दी हैं। अभी क्या है, देखिए जो इसको सम्मन किया जाता है वो किया जाता है अंडर आर्टिकल 85, और सम्मन करने का जो काम होता है वो होता है cabinet committee on parliamentary affairs, जो कि प्रेसिडेंट के द्वारा फॉर्मुलेट की जाती है। तो सारे के सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, उनको cabinet committee of parliamentary affair की तरफ से एक लेटर जाता है, इन्विटेशन जाता है कि हम लोग सेशन स्टार्ट करने वाले हैं, जिसके ऊपर प्रेसिडेंट के साइन होते हैं, ठीक है। तो वो सारी की सारी चीजें हैं। तो Monsoon सेशन को बुलाया गया है कब, उन्नीस जुलाई को, पॉसिबली उन्नीस जुलाई को, आगे पीछे हो सकता है बट let's see. तो थोड़ा सा स्टैटिक पोर्शन किया था, इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल में जाना है तो आप अपनी लक्ष्मीकांत में जाइए और वहां पे पार्लियामेंट वाले चैप्टर को पढ़िए, इंपॉर्टेंट चैप्टर आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। चलिए अगली जो न्यूज़ आती है वो है साइंस एंड वाले पोर्शन से, जिसमें जो है Gravitational Waves के बारे में बात किया गया है। Gravitational Waves की जो सबसे पहले डिस्कशन की थी वो की गई थी अल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा। अल्बर्ट आइंस्टाइन भैया बहुत ही तगड़ा दिमाग, ठीक है। इन्होंने मैथमेटिक्स, मैथमेटिकली जो है ये डिस्कवर किया था कि दुनिया में एक Gravitational Waves नाम की चीज भी होती है, ठीक है। इसका कोई प्रूफ नहीं था, सिर्फ मैथमेटिक एक्सप्रेशन था, क्योंकि उस समय पे टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस नहीं थी कि उसको डिटेक्ट कर सके। अभी, अभी तक भी टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस नहीं थी, लेकिन 2008 में अमेरिका में एक ऑब्जर्वेटरी बनाई गई जिसे कहा गया है LIGO, laser interferometer gravitational wave observatory, LIGO America के अंदर में है, लुजियाना वगैरह में है, ठीक है। ये तो आइंस्टाइन ने जिस चीज को थ्योरेटिकली बताया था ये उसको प्रैक्टिकली डिटेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे, और फिर Gravitational Waves को डिटेक्ट किया गया, जो कि साइंस में आज तक की टॉप थ्री डिस्कवरी में मानी जाती है, क्योंकि Gravitational Waves को अब तक किसी ने भी डिटेक्ट नहीं किया था। तो हमारे यूनिवर्स के अंदर जब भी कोई बड़ी बड़ी बॉडीज, मतलब जब भी कोई बड़े बड़े स्टार्स या ब्लैक होल्स आपस में मर्ज करते हैं, उस मर्ज करने से Gravitational Waves उसमें से निकलती है, ठीक है। अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, हम लोग अभी तक जो है दो बड़े बड़े ब्लैक होल्स की को, जब बड़े बड़े ब्लैक होल्स आपस में, देखिए दो चीजें होती हैं, एक होती है ब्लैक होल और एक होता है न्यूट्रॉन स्टार, ठीक है। ब्लैक होल तो आपको पता ही है, ब्लैक होल, न्यूट्रॉन स्टार वो स्टार होता है जब स्टार बहुत बड़ा होता है, उसके अंदर एक्सप्लोजन हो जाता है तो वो न्यूट्रॉन स्टार, न्यूट्रो, न्यूट्रल स्टार में जो है वो कन्वर्ट हो जाता है। ब्लैक होल भी वही होता है जब बहुत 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 बड़े जो स्टार्स होते हैं, जब उनकी पूरे का पूरा फ्यूल खत्म हो जाता है तो उसके अंदर सुपरनोवा एक्सप्लोजन हो जाता है, बिकॉज वो बहुत ज्यादा डेंस हो जाता है और वो ब्लैक होल में कन्वर्ट हो जाता है। ब्लैक होल के बारे में अभी तक हमें बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है कि क्या होते हैं ये, इसके प्रॉपर्टीज वगैरह क्या होती है, किस चीज़ के बने होते हैं। न्यूट्रॉन स्टार के बारे में हमें थोड़ी बहुत नॉलेज होती है। अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, जब दो ब्लैक होल आपस में मर्ज कर रहे थे तो ये Gravitational Waves निकाल रहे थे अपने, मतलब रिलीज कर रहे थे। जब दो न्यूट्रॉन स्टार आपस में मर्ज कर रहे थे तो ये भी Gravitational Waves निकाल रहे थे। अभी तक तो हम सिर्फ यही चेक कर रहे थे। आज हम लोगों ने ये चेक किया कि जब ब्लैक होल और न्यूट्रॉन स्टार आपस में मर्ज करते हैं तब भी Gravitational Waves निकलती हैं। ये बिल्कुल नई डिस्कवरी है, वेरी वेरी वेरी, मतलब this is one of the newest discovery अभी के टाइम पे। दो ब्लैक होल मर्ज करते हैं ये हमें पता था, दो न्यूट्रॉन स्टार भी आपस में मर्ज करते हैं ये भी पता था, लेकिन ब्लैक होल और न्यूट्रॉन स्टार आपस में मर्ज करते हैं और Gravitational Waves निकालते हैं, this is totally new discovery, ठीक है। बस आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। न्यूट्रॉन स्टार जो है, अभी इससे हमें ये पता चला है कि न्यूट्रॉन स्टार जो होता है वो उसके ऊपर एक सरफेस होता है, लेकिन ब्लैक होल जो होता है वो सरफेस लेस होता है भैया। ब्लैक होल जो है इतने डेंस होते हैं कि इनमें से लाइट भी पास नहीं कर सकती है। जैसे हमारी गैलेक्सी है, गैलेक्सी के जो है सेंटर में एक ब्लैक होल होता है, ठीक है, इसमें से लाइट भी पास नहीं कर सकती, इतने ज्यादा डेंस होते हैं, ठीक है। बस ये एक छोटी सी डिस्कवरी थी, आपको थोड़ा लीगो के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। लीगो क्या है, कहाँ है, कब एस्टेब्लिश हुआ था, इसका मेन पर्पस क्या होता है, Gravitational Waves क्या होती है। ऑलरेडी UPSC में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है, एक बार प्रीलिम्स में और एक बार मेंस में, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको साइंस एंड टेक के पोर्शन से पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला जो टॉपिक हम लोग करने वाले हैं अपना Editorial। Editorial आया है हमारा Pandemic के बारे में और Education के बारे में। फोर इंच स्क्रीन मतलब मोबाइल की स्क्रीन की बात कर रहे हैं, वर्क एंड प्ले, ठीक है। तो ये बच्चों के बारे में है कि कैसे Pandemic हमारी Education सिस्टम को इंपैक्ट कर रहा है। देखिए सीधी सी बात है, जब से Pandemic हुआ है तो बहुत सारे स्कूल्स, बहुत सारे स्टेट्स में जो है वो ऑनलाइन क्लासेस दे रहे हैं बच्चों को। देखिए ऑनलाइन क्लासेस तो आप बच्चों को तभी दे पाओगे जब बच्चों के पास एक स्मार्टफोन होगा और उसके अंदर इंटरनेट होगा। अगर इंटरनेट नहीं है, स्मार्टफोन नहीं है, तो क्या आप बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस दे सकते हो? बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। अगर कहीं पे स्मार्टफोन है भी तो वहां पे नेटवर्क भी होना चाहिए। तो जो अमीर लोग हैं, मतलब जो रिच क्लास है या फिर जो अर्बन क्लास है, वो तो इसका बेनिफिट उठा रहे हैं क्योंकि उनके पास तो स्मार्टफोन भी है, इंटरनेट भी है, सारी सुविधाएं हैं। लेकिन जो ट्राइबल एरियाज में लोग रहते हैं, जो जंगलों में लोग रहते हैं, जो स्लम एरिया में जो गरीब आदमी हैं, जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं, ना तो उनके पास बेचारों के पास मोस्टली स्मार्टफोन है, स्मार्टफोन है तो उनके पास इंटरनेट नहीं है क्योंकि उसके अंदर तो पैसा लगता है। तो उनके जो बच्चे हैं वो कैसे Education को अवेल करेंगे, वो कैसे इस Pandemic के टाइम पे Education को प्राप्त करेंगे, वो सारे के सारे जो सिचुएशन है यहाँ पे डिस्कस की गई है। इंपॉर्टेंट है आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। चलिए ठीक है, थोड़ा देखते हैं क्या कहते हैं। इनका कहना है कि Pandemic के टाइम पे स्कूल क्लोज हो चुके हैं। जब स्कूल क्लोज हुए थे ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। ऑनलाइन क्लासेस के लिए आपको मोबाइल फ़ोन चाहिए। अमीर आदमी तो उससे बेनिफिट उठा लेता है, लेकिन पुअर फैमिली जो उससे बेनिफिट नहीं उठा पाती हैं। जो स्लम एरियाज में रहती हैं, जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं, वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाते रहते हैं। और स्पेशली जिनके पेरेंट्स इलिटरेट होते हैं, जो बेचारे पढ़े लिखे नहीं होते हैं, तो वो कैसे ट्रैक करेंगे कि उनके बच्चे क्या कर रहे हैं, कैसे ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं, क्या उनको बेनिफिट हो रहा है। तो वो इनको बहुत सारी समस्याएं हैं। जब से Pandemic स्टार्ट हुआ है पिछले साल मार्च से, तब तक ये देखा गया है कि 20% गर्ल्स ने स्कूल से ड्रॉप आउट कर लिया है। ठीक है, देखिए पहले ही लोग जो हैं हमारी कंट्री में लड़कियों को एजुकेशन देने के पक्ष में नहीं हैं, उनको फेवर नहीं करते हैं। ऊपर से जब Pandemic आ गया तो 20% से ज़्यादा गर्ल जो ड्रॉप आउट हो गई हैं स्कूल से, जो अपने आप में बहुत ही बड़ी समस्या है हमारे यहाँ पर, क्योंकि एजुकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके एम्पावरमेंट के लिए, आपके एक मतलब एक जिसको कहते हैं ना एक इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वो सब चीज़ें यहाँ पे गड़बड़ हैं। इन सारी प्रॉब्लम को ध्यान में रखते हुए एनसीईआरटी ने कुछ गाइडलाइंस दी थी। एनसीईआरटी ने कहा था कि बच्चे जो है टीवी के थ्रू देख सकते हैं, टीवी पे हम लोग कुछ प्रोग्राम चलाएंगे, उनके थ्रू आप देख सकते हो, आप न्यूज़पेपर के थ्रू पढ़ सकते हो, कुछ एजुकेशनल कंटेंट वहाँ पे आता है तो जैसे हम लोग पढ़ रहे हैं, या फिर आप मोबाइल के थ्रू देख सकते हो। ये एनसीईआरटी ने गाइडलाइंस दी थी, लेकिन ये गाइडलाइंस मोस्टली फेल हो गई क्योंकि स्लम एरियाज में माइग्रेंट वर्कर्स और इलिटरेट पेरेंट्स, जो ट्राइबल एरियाज में लोग इंटीरियर एरियाज में रहते हैं, ना आप जहाँ पे नेटवर्क है, ना जहाँ पे टावर है, ना वहाँ पे बिजली है, वहाँ के बच्चे कैसे करेंगे यार ये सब। तो एनसीईआरटी ने गाइडलाइंस तो जरूर दी थी, लेकिन गाइडलाइंस वो ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाई। माइग्रेंट वर्कर्स के अंदर ये ऑलरेडी चीज़ देखी गई है कि 46.2% बच्चे माइग्रेंट्स के जो ऑलरेडी ड्रॉप आउट हो जाते हैं स्कूल से, मतलब वो 2-3 क्लास तक पढ़ते हैं, 5वीं क्लास तक पढ़ते हैं, उसके बाद ड्रॉप आउट हो जाते हैं। क्योंकि ये देखिए माइग्रेंट वर्कर के बच्चों को क्या प्रॉब्लम आती है, पहली बात तो हमारे पास उनका प्रॉपर रिकॉर्ड नहीं है, ये भी प्रॉब्लम हमारी कंट्री में है। दूसरी बात एनरोलमेंट की समस्या है। अब मान लो झारखंड या बिहार में कोई माइग्रेंट वर्कर है, वो मुंबई में काम करता है, तो मुंबई में जैसे वो आएगा तो उसके स्कूल, उसके जो बच्चे हैं वो कैसे झारखंड के स्कूल से वहाँ पे एनरोलमेंट करेंगे, कैसे उनका माइग्रेशन होगा, ये भी बहुत प्रॉब्लम है। अब मान लो वो छः महीने तक मुंबई में है, उसके बाद वो चले गए काम करने के लिए विशाखापट्टनम में, तो उनके बच्चे भी साथ जाएंगे। बच्चे वहां पे जाके कैसे एडमिशन लेंगे, कैसे उनको नया एनवायरनमेंट मिलेगा, कैसे इस नए एनवायरनमेंट के अंदर वो अपने आप को जो है ढालेंगे, वो पूरी प्रॉब्लम है। लैंग्वेज की यहाँ पे बड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि अलग अलग स्टेट में अलग अलग लैंग्वेज के थ्रू इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं। तो माइग्रेंट वर्कर्स को तो पहले ही बेचारों को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है और Pandemic की वजह से उनको और ज्यादा प्रॉब्लम हो गई। तो ये इस आर्टिकल के अंदर बताया गया है कि इस चीज को भी ध्यान में रखना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्यूशन कर सकते हैं, इसके लिए हम लोग क्या-क्या स्ट्रेटजी अपना सकते हैं। देखिए कुछ स्टेट्स ने जैसे केरला ने, वेस्ट बंगाल ने, छत्तीसगढ़ ने, इन्होंने स्ट्रेटजी अपनाई है कि जो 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 लोग हैं, जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं, जो मान लो अलग अलग स्टेट से वापस होम स्टेट के अंदर आए हैं, उनके बच्चों को जो है वो स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया गया है। या फिर वहीं पे जो ट्राइबल एरिया के में जो लोग हैं या स्लम एरियाज में रहते हैं, उनको free of cost study material provide कराया है बच्चों को। दूसरा, जो वहां पे स्कूल्स थे, स्कूल में जो टीचर हुआ करते थे, उन टीचर्स को बोला गया है कि आप इन गांव-गांव में जाइए, वहां पे कुछ छोटे बच्चों का जो है छोटे-छोटे ग्रुप बनाइए, मतलब पांच सात बच्चों का ग्रुप बनाइए। स्कूल में उनको मत लेके जाइए, उनको जो है कहीं दूसरी जगह पे लेके जाइए, कोई पंचायत घर या किसी खुली जगह पे लेके जाइए, और कोविड के जो नॉर्म्स हैं आप उनको भी फॉलो कीजिए, है ना, सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह फॉलो कीजिए। तो जैसे पहले एक स्कूल में जो है दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ बच्चे होते थे, तो अभी हर टीचर जाएगा वो पाँच पाँच दस दस के बच्चों के ग्रुप से मिलेगा, उनको पढ़ाएगा, क्योंकि उनके पास मोबाइल फोन तो है नहीं, बच्चों के पास नेटवर्क तो है नहीं है। तो ये चीजें जो है यहाँ पे की गई थी, कुछ स्टेट्स में इसको अप्लाई किया गया है, कहीं पे ये सक्सेसफुल हुआ है, कहीं पे सक्सेसफुल नहीं हुआ है, वो एक अलग सी चीज है, ठीक है। दूसरी बात, जब ये लॉकडाउन ओवर हो जाएगा तो जिन बच्चों ने ड्रॉप आउट कर लिया है, जो स्कूल से निकल गए हैं, क्या उन बच्चों को दोबारा से हम लोग री एंट्री देंगे? उस री एंट्री के लिए क्या मैकेनिज्म होगा ये भी देखना पड़ेगा सरकार को, इसके लिए भी कुछ ना कुछ इंतजाम करना पड़ेगा कि वो बच्चे ताकि दोबारा से स्कूल में आके एडमिशन ले सकें, जिन्होंने ऑनलाइन क्लासेस नहीं करी है या जो पीछे छूट गए हैं, वो सारी की सारी चीजें। अब लॉकडाउन के टाइम पे क्योंकि हम लोग ऑनलाइन बहुत सारी चीजें कर रहे हैं, तो हमारे पास जो पुराने टीचर्स थे, स्कूल्स थे, अब ऐसा भी हो सकता है कि बहुत सारे टीचर्स वो ऑनलाइन में कंफर्टेबल ना हो। अब क्योंकि आपको आपका वर्कलोड बढ़ गया है तो इसलिए ज़्यादा मैन पावर भी हम लोगों को चाहिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा टीचर को आप ट्रेनिंग दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा टीचर को आप रिक्रूट कीजिए, इस नए माहौल के साथ उनको जो है प्रॉपर एजुकेशन दीजिए, ताकि ये जो बच्चे छूट गए हैं पीछे उनको भी हम लोग इस मेन स्ट्रीम में लेके आ सकें, है ना। कितने बढ़िया बढ़िया सोल्यूशन यहाँ पे Editorial में बताए गए हैं। नई एजुकेशन पॉलिसी जो अभी जो है लास्ट ईयर जो इसको सरकार ने निकाला था, उसके अंदर जो है आंगनवाड़ी को और स्कूल्स को इंटीग्रेट किया गया है। उन्होंने कहा है कि जो छोटा बच्चा होता है आंगनवाड़ी में जाता है, उसको आप स्कूल को इस साथ इंटीग्रेट करो कि दोनों एक साथ जो है उनकी डेवलपमेंट हो सके। लेकिन देखिए सरकार बोलती कुछ है, करती कुछ है। सरकार ने ये बोल जरूर दिया है, लेकिन साथ के साथ जो आंगनबाड़ी को और स्कूल्स को बजट मिलता था उसके अंदर काफी ज्यादा कटौती कर दी है। तीन हजार करोड़ से लेके चार हजार करोड़ रुपए की कटौती कर दी है। मतलब बोल आप रहे हो कि इस पर ध्यान देने की जरूरत है, लेकिन जब ध्यान देने की बात आती है तो आप बजट में कटौती कर देते हो। तो इसको भी जो है सरकार को ध्यान रखना पड़ेगा कि जब इस सेक्शन को, इस सेक्टर को ज्यादा पैसे की जरूरत है, तब आप उससे बेचारों से पैसा जो उनको पहले मिल रहा था वो भी नहीं मिल रहा है। खासकर आंगनबाड़ी में आपको जो है और अर्ली स्कूल में आपको ज्यादा फोकस करने की जरूरत है, क्योंकि जब आप छोटी उम्र में बच्चों को सिखाते हो ना तो आगे बढ़ते हुए भी उम्र में सीखता रहता है। लेकिन जब छोटी उम्र में ही आप उन बजट कम करके उनको नहीं सिखा पाओगे तो आगे आने वाले समय में वो कैचअप नहीं कर पाएंगे। ये बड़ी समस्या है, है ना।
तो एंड में जो है ड्यूरिंग लॉकडाउन क्या हुआ, देखिए जैसे सरकार ने जो है विस्टा प्रोजेक्ट चलाया है ना, आप देखिए हम आपको पता ही है कि हम लोग नई पार्लियामेंट बना रहे हैं इंडिया की, है ना। तो जैसे सेंट्रल विस्टा प्रोग्राम को लॉकडाउन के अंदर में अपग्रेड किया गया है ना, और वहां पे बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी मिला, इसी तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर को जो है स्कूल्स में भी अपग्रेड किया जाना चाहिए था। इस लॉकडाउन वाले टाइम का सरकार को फायदा उठाना चाहिए था, स्कूल्स के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना चाहिए था, टीचर्स को ट्रेनिंग देनी चाहिए थी, है ना, वो करना चाहिए था। एक तो उससे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता बहुत सारे लोगों को, और दूसरा लॉकडाउन के बाद में दोबारा से जब इस सिस्टम के अंदर हम लोग एंट्री करते हैं तो इसके अंदर इंप्रूवमेंट होता, लेकिन सरकार ने ऐसा नहीं किया। सेंट्रल विस्टा प्रोग्राम को सरकार ने रोका नहीं, लेकिन इन इस प्रोजेक्ट को सरकार ने स्टार्ट भी नहीं किया। तो ये बड़ी समस्या है। तो जिस अपॉर्चुनिटी का आपको फायदा उठाना चाहिए था, सरकार ने उसका फायदा तो उठाया नहीं, ऊपर से उनका बजट कम कर दिया। तो ये सारी की सारी प्रॉब्लम हमारे एजुकेशन सेक्टर में है कि कैसे रिच और पुअर के बीच में जो है वो गैप जो पहले से ही एग्जिस्ट कर रहा था, इस लॉकडाउन की वजह से वो और ज़्यादा बढ़ गया है। क्या क्या सॉल्यूशन हम लोग यहाँ पे निकाल सकते हैं, ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछ सकते हैं, ठीक है। देखिए सिंपल सा एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है कि pandemic, pandemic led to the wider education gap, education gap between haves and have nots, have nots. Discuss the problem, discuss the problem, also suggest some measures और सॉल्यूशन, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन 10 नंबर का आपका यहाँ पे प्रीलिम्स के एग्जाम में बनता है। मतलब Pandemic ने ऑलरेडी जो हैव्स और have nots का मतलब यही है कि जिसके पास सुविधाएं हैं और जिसके पास सुविधाएं नहीं है, ऑलरेडी इनके बीच में बहुत ज्यादा गैप था, Pandemic की वजह से वो गैप और ज्यादा बढ़ गया है। इस प्रॉब्लम को डिस्कस कीजिए विद एग्जांपल्स, आपको देना पड़ेगा, ठीक है। ये जो ड्रॉप आउट्स वगैरह का एग्जांपल है ना, माइग्रेंट्स वगैरह का, आप ये दे सकते हो इस आंसर के अंदर। और आपको कुछ सजेशन भी मेजर यहाँ पे करने पड़ेंगे कि आप मैन पावर बढ़ाइए, बजट को बढ़ाइए, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कीजिए, है ना, स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग दीजिए, वो सारी की सारी चीजें आप यहाँ पे कर सकते हो। चलिए ठीक है, तो इस तरह से आपका यहाँ पे क्वेश्चन बनता है। तो आज के लिए हम इतना ही करेंगे। कुछ कुछ गिने चुने articles आज हम लोगों ने किए थे आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। आज का सेशन अगर आपको ठीक ठाक लगा है तो आप इसको लाइक किया करें। यार मैं चाहता हूं कि जितने भी लोग इस video को देखें ना, प्लीज़ आप कमेंट जरूर किया करो। आपको कोई चीज़ अच्छी लगी है वो भी बताओ कमेंट में, और जो चीज़ अच्छी नहीं लगी है आप वो भी बताइए, क्या इंप्रूव कर सकते हैं वो भी आप बताइए, और क्या आपको चीज़ अच्छी लगी है और इसको हम लोग कंटिन्यू करें वो भी आप ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताया करो। तो ज़्यादा से ज़्यादा मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट सेक्शन किया करो यहाँ पे, क्योंकि देखिए हम लोग इतना एफर्ट लेते हैं आपके लिए, तो आपसे हम लोग थोड़ा सा एक्सपेक्टेशन करते हैं। It's a feedback, क्योंकि आप अगर फीडबैक दोगे ना तभी हम यहाँ पे इंप्रूव कर सकते हैं, तो फीडबैक मैकेनिज्म है, है ना। चलिए, so that is all for the day.
सीखते रहिए, हमारे साथ बनी रहिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। आप हमारे साथ जो है दूसरे प्लेटफॉर्म जैसे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक वगैरह पर भी जुड़ सकते हो। तो that is all for the day, thank you very much, all the best and जय हिंद।